महिला उत्थान के लिए कृत संकल्प संस्था मानवी त्वारा जोंवार को राजकिय कन्या वरिष्ट माधमिक पाठचाला लकडबाजार में एक दिवसी कारेशाला का आयोजन किया गया इस कारेशाला में छात्राओं को गुड टच वा बैड टच के बारे में जागरुक किया गया ताकि छात्राओं ऐसी परिस्थितियों से बच सके राज़किय कन्या वरिष्ट माध्यमिक पाठशाला लकर बाजार श्रिमला में मानवी संस्था त्वारा एक दिवस्य कारेशाला का आयोजन किया गया जिसमें चात्राओं को गुड टच वबाद टच के बारे में जागरू किया गया और इन परिस्थितियों में क्या करना चाहिए इसकी जानकारी भी चात्राओं को दी गई इस कारेशाला का संचालन दीन दियाल उपाज़ाय अस्पताल की मनोव वग्यानिक दीपा राठ होर ने किया वो इस दौरान चात्राओं को उन्होंने महत्वपून जानकारियां दी सेटी चैनल से बात करते हुए मानवी संस्था की अध्यक्षा डॉक्टर कुसुम शर्मा ने बताया कि आज के दौर में छोटी बच्चिया याउन शोशन का शिकार हो रही है उन्होंने कहा कि इस कारेशाला में छात्राओं को गुड टच और बैट टच के बारे में जागरू किया गया ताकि ऐसी परिस्थितियों से बचा जा सके उन्होंने कहा कि इस कारेशाला में छात्राओं को अन्य महत्वपून जानकारियां भी दी गई आजल ने यहाँ इस स्कूल में एक कारेशाला का योजन किया है और ये कारेशाला पहले बार इस सब्जक्त हो गई है छोटी बच्ची जो आजकल यौन शूशन का शिकार हो गई है उनको उसके प्रती जागरूप करने के लिए और गुट टच बैड टच क्या होता है उनको कि इस तरीके से इसका विरूद करना चाहिए क्या क्या कर सकती है डरें नहीं है इस तरह की जिती भी बात है वो उन बच्चियों को बताने के लिए हमें यहाँ डॉक्टर दीपा रठोट जो के डिपन होस्पिटल में क्लिनिकल साइकोलोजिस्ट है उनको बुलाया है और वो इसकारिश आलाखा संचालन करेंगी और बच्चों को इसके बारे में बताएंगी कि उन्हें कब क्या करना चाहिए कि इन स्थितियों में अपने आपको इस तरह से बचाना चाहिए ब्यूरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला